नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए general knowledge के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल डिफेंस के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो में जो है वो क्वेश्चन सेलेक्ट किए गए हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब Channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब Channel को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, शांत घाटी स्थित है। शांत घाटी कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए तमिलनाडु में, ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश में, ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश में एंड ऑप्शन डी केरल में। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन डी केरल में। शांत घाटी है दोस्तों जो वो केरल में स्थित है। क्वेश्चन नंबर टू है, भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए दार्जिलिंग में, ऑप्शन बी कोलकाता में, ऑप्शन सी लखनऊ में एंड ऑप्शन डी होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन हैं आपके, बता चुका हूँ मैं आपके लिए। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा ऑप्शन सी लखनऊ में। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत है। ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए कोयला, ऑप्शन बी नाभिकीय ऊर्जा, option C petrol and option D होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए कोयला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए पाँच जून, ऑप्शन बी पच्चीस मार्च, ऑप्शन सी अट्ठाईस फरवरी एंड ऑप्शन डी बाईस दिसंबर। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन सी अट्ठाईस फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत के तट रेखा की लंबाई क्या है? भारत की तट रेखा की लंबाई क्या है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए इकसठ सौ किमी, ऑप्शन बी पंद्रह सौ किलोमीटर, ऑप्शन सी पैंसठ सौ नब्बे किलोमीटर या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए इकसठ सौ किलोमीटर। जी हाँ दोस्तों, भारत की जो तट रेखा की लंबाई है उसकी इकसठ सौ किलोमीटर की लंबाई है। तो अगर आप इस वीडियो की pdf फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे Channel को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत में समुद्री तट रेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? भारत में समुद्री तट रेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? ऑप्शन हैं आपके नौ, ऑप्शन बी ग्यारह, ऑप्शन सी पंद्रह एंड ऑप्शन डी तीन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए नौ राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा सीमा निर्धारण करने का कार्य करती है? भारत और चीन के बीच में ऐसी कौन सी रेखा है जो सीमा को निर्धारण करने की काम करती है? ऑप्शन है आपके option A Indira point, option B Durand Rekha, option C Radcliffe Rekha and option D McMahon Rekha. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी मैकमोहन रेखा। तो भारत और चीन के बीच में जो सीमा निर्धारण का काम करती है उस रेखा का नाम है मैकमोहन रेखा। और यहाँ पर भारत की जगह अगर पाकिस्तान होता दोस्तों तो वहाँ पर जो ऑप्शन होता आपका वो सही होता है रेड क्लिफ रेखा। तो भारत और पाकिस्तान के बीच जो रेखा सीमा निर्धारण का काम करती है उसको हम रेड क्लिफ रेखा बोलते हैं और जो भारत और चीन के बीच में करती है उसको मैकमोहन रेखा बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत एवं पाकिस्तान को विभाजित करने वाली रेखा कहलाती है। ऑप्शन हैं आपके ऑप्शन ए डूरंड रेखा, ऑप्शन बी मैकमोहन रेखा, ऑप्शन सी रेडक्लिफ रेखा एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन सी रेडक्लिफ रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ है? भारत की सबसे लंबी जो स्थलीय सीमा है वो किस देश के साथ है? ऑप्शन हैं आपके option A Bangladesh, option B चीन, option C Pakistan and option D Myanmar. तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है option A Bangladesh. Next question है हमारा आज का और आज का लास्ट क्वेश्चन भी होगा ये क्वेश्चन नंबर टेन, भारत का पूर्वी समुद्र तट किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन हैं आपके कोरोमंडल तट, ऑप्शन बी कोंकण तट, ऑप्शन सी मालाबार तट एंड ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए कोरोमंडल तट। तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you for watching. कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।